स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। किया सोनेट हमारे सामने खड़ी है एंड ये लेटेस्ट वेरिएंट यहाँ पर खड़ा हुआ है। अभी भाई किया ने लॉन्च किया है gravity edition. Sonet, Seltos and Carens तीनों के अंदर आपको ग्रेविटी एडिशन देखने को मिलेगा। ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही साइड आपको डोर्स पर बैजिंग देखने को मिल जाती है सिल्वर के साथ ग्रेविटी की। और ये एक बीच वाला वेरिएंट है, लाइक एच टी के प्लस से ऊपर इस वेरिएंट को रखा है किया ने। एंड यहाँ पर कुछ अपडेट भी किए हैं, कुछ फीचर न्यू भी आपको ऐड ऑन करके दिए हैं, लाइक जो आपके पहले कभी नहीं आते थे वो फीचर यहाँ पर ऐड ऑन किए हैं ग्रेविटी एडिशन के अंदर। पेट्रोल में भी गाड़ी आती है, डीजल में भी आती है, बाकी वन लीटर टर्बोचार्ज का ऑप्शन भी है और ऑटोमेटिक एंड मैनुअल सारे ट्रांसमिशन सभी इंजन ऑप्शन के साथ आपको ग्रेविटी एडिशन देखने को मिलेगा। अभी जो खड़ा है 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन के साथ ही खड़ा है gravity edition. Ex showroom cost करता है ten lakh forty nine thousand इस वाले वेरिएंट का। अब इस प्राइस पॉइंट पर आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिलते हैं, क्या कुछ फीचर ऐड किए हैं यहाँ पर किया ने, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं, पूरा वॉक अराउंड करने वाले हैं, वीडियो के एंड तक बने रहो। तो की से स्टार्ट करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की प्रीमियम सी की आपको मिलती है, टॉप वेरिएंट वाली ये बिल्कुल दोनों ही कीलेस एंट्री रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ आपको की मिलती है। लॉक अनलॉक होल्ड करके बूट अनलॉक आप यहाँ पर कर सकते हैं। और की को रखते हैं पॉकेट में, फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं। और ये भाई काफ़ी शार्प फ्रंट लुक आपको मिलती है। रेडिएटर ग्रिल जो है ये आपको ग्लॉसी ब्लैक के अंदर देखने को मिलेगी और ये क्रोम का टच इधर आपको मिल जाता है। हुड पर आपको मिल जाता है सिल्वर के साथ किया का लोगो। हेडलैम्प वगैरह आपको फुल्ली एलईडी देखने को मिल जाते हैं और एलईडी ये आपका डीआरएल पार्ट हो जाता है। फॉग लैंप वगैरह इधर आपको मिल जाएंगे, ये भी आपको फुल्ली एलईडी मिलने वाले हैं। चार आपको मिलते हैं फ्रंट पार्किंग सेंसर और फ्रंट में एक मिल जाती है सिल्वर के अंदर स्किड प्लेट। इंजन वगैरह की बात करें तो अभी जो सामने खड़ी है 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, ये गाड़ी आपको डिलीवर करती है 81 बीएचपी की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करती है 115 न्यूटन मीटर का। वहीं अगर आप जाते हैं डीजल पर तो उसमें भाई वही सेल्टोस वाला इंजन आपको देखने को मिलता है 1.5 लीटर टर्बो, वो इंजन आपको डिलीवर करता है 116 बीएचपी की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 250 न्यूटन मीटर का। माइलेज वगैरह भाई काफ़ी शानदार है। ये जो क्लेम करती है पेट्रोल के अंदर 18.4 की करती है, डीजल के अंदर 24 की करती है। तो जो कस्टमर फीडबैक आते हैं पेट्रोल में 15-16 तक के आते हैं एंड डीजल के अंदर 21 तक के कस्टमर फीडबैक आते हैं, इवन 22 तक के भी। बाकी डिपेंड ऑन ड्राइव है भाई, आप किस तरीके से ड्राइव कर रहे हो। और अभी बात कर लेते हैं भाई साइड प्रोफाइल की। तो ये कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। टायर साइज़ की हम बात करें तो इधर आपको डायमंड कट अलॉय के साथ आर सिक्सटीन का टायर साइज़ देखने को मिलेगा और अलॉय का डिज़ाइन जो है वो पूरा चेंज है यार, ये ग्रेविटी एडिशन के अंदर आपको देखने को मिलता है। बाकी पूरी टायर प्रोफाइल इधर मैं आपको दिखा दूँ, दो सौ पंद्रह साठ आर सिक्सटीन ये आपको पूरी प्रोफाइल मिलती है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक है, रियर में ड्रम मिलने वाली है, व्हील आर्च क्लाइडिंग इधर मिल जाती है, साइड क्लाइडिंग वगैरह आपको मिल जाएगी। डोर्स पर ग्रेविटी की बैजिंग आपको मिल जाती है। O R V M body colour मिलने वाले हैं with L E D turn indicator, door handle वगैरह आपको बॉडी कलर मिल जाते हैं। बी पिलर मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलता है, टॉप पर सिल्वर के अंदर आपको मिलती है रूफ रेल्स। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। Fully L E D connected tail lamp setup आपको मिलने वाला है।
सेंटर में सिल्वर के साथ किया का लोगो, सोनेट की बैजिंग इधर आपको मिल जाती है। रियर डिफॉगर वाइपर वॉशर के साथ मिलने वाला है। वॉशर जो है स्टॉप लैंप के अंदर मिलता है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप चार हेलोजन बल्ब के साथ आपको मिलने वाली है। ये एलईडी नहीं है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप के ऊपर आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिल गया। Body colour shark fin antenna मिल जाता है। दो मिलने वाले हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर इधर और उधर। अगेन सिल्वर के अंदर रियर स्किड प्लेट मिल जाती है। रिफ्लेक्टर वगैरह दे दिए हैं दोनों ही साइड। रिवर्स फॉग लैंप जो है बिल्कुल बॉटम में आपको दिया है। एंड रिवर्स पार्किंग कैमरा इधर आ जाता है। बात करें बूट वगैरह की, रिक्वेस्ट सेंसर आता है बेस वेरिएंट से ही। और ये कुछ इतना बड़ा आपको बूट स्पेस मिलता है, 385 लीटर का बूट स्पेस मिलने वाला है। बाकी अगर आपको और भी ज़्यादा नीड हो तो रियर वाली जो सीट है सेकंड रो 60-40 स्प्लिट ऑप्शन के साथ आती है। अपनी नीड के हिसाब से आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। और कोई भाई एसी वगैरह आराम से आप यहाँ पर रख पाएंगे। इमरजेंसी में आप लेट भी सकते हैं, इतना बूट स्पेस यहाँ पर बन जाता है, पूरी फ्लैट हो जाती है। रिफ्लेक्टर वगैरह इधर रखे हुए हैं। स्पेयर व्हील जो है वो इधर माउंटेड है। ये एक इंच छोटा आपको मिलने वाला है। आर फिफ्टीन का आपको मिलता है स्पेयर व्हील स्टील रिम के साथ। एंड ये जैक एंड टूल्स यहाँ पर रखे हुए हैं। और ये कुछ इस तरीके का सिंगल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलता है। मैट फिनिश के अंदर ब्लैक, कहीं कहीं पर आपको सिल्वर टच दे दिया थोड़ा सा लुक को एनहेंस करने के लिए। डोर्स वगैरह आप देखेंगे तो सेम पैटर्न के साथ आपको डोर देखने को मिलते हैं। सिंगल टच इधर आपको ये दे दिया है भाई, ब्लू शेड दे दिया है। और ये जो है लेदर का यूज़ यहाँ पर किया है, सॉफ्ट टच के साथ ही आता है। बाकी का पार्ट प्लास्टिक है। ऑल पावर विंडो मिलती है। Driver window one shot down है, बाकी की विंडोज़ नॉर्मल है। ओआरवीएम इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल के साथ आपको फोल्डेबल भी मिल जाते हैं। करीब एक लीटर की बोतल यहाँ पर रख पाएंगे। कुछ ये स्पेस है, डायरी वगैरह के लिए स्पेस मिल जाता है। अम्ब्रेला होल्डर इधर आपको मिल जाता है। चारों ही डोर्स में चार स्पीकर मिलते हैं, दो आपको मिलते हैं ट्विटर फ्रंट वाले डोर्स के अंदर। और अभी बात करें सीट वगैरह की तो फुल्ली लेदर रैप सीट आपको मिलती है। ये भी आपको ब्लू शेड मिलती है और कॉर्नर्स पर ये आपको ब्लैक मिलने वाली है। सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेबल आपको ड्राइवर सीट देखने को मिलेगी। दोनों हेडरेस्ट आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। और अभी बैठे हैं गाड़ी के अंदर तो स्टीयरिंग व्हील देखो यार, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है। लेदर कवर का यूज़ यहाँ पर किया है। टिल्ट फंक्शन के साथ आता है। Height according up down adjust कर पाएंगे। लेफ्ट में मल्टीमीडिया के कंट्रोल, कॉलिंग वगैरह के कंट्रोल मिल जाते हैं। राइट में मिलते हैं एमआईडी स्क्रीन के कंट्रोल। बाकी राइट में आप देखेंगे engine start stop button, traction control, idle start stop, front parking sensor, light leveller वगैरह मिलते हैं। हुड वगैरह ओपन करने के लिए उधर मिल जाता है। फ्यूल लीड के लिए इधर आपको मिलता है। बाकी इग्निशन कर लेते हैं ऑन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एक बार मैं आपको दिखा दूँ। और ये कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है भाई। ये जो है लेफ्ट में आरपीएम मीटर हो गया, ये आपका एनालॉग मिलता है। और ये हो गया भाई टेम्परेचर, ये हो गया फ्यूल गेज, ये आपको एनालॉग मिलने वाले हैं। बाकी ये सेंटर में कुछ डिजिटल डिस्प्ले मिल रही है, इधर स्पीड वगैरह है एंड टेम्परेचर है एंड कितने किलोमीटर गाड़ी चल सकती है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। आइडल ऑन ऑफ है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। तो ये कुछ आपको दिख जाएगी। बाकी सेंटर में आप देखते हैं तो एट इंचेस का टच इंफोटेनमेंट स्क्रीन आपको मिलती है। टच का रिस्पॉन्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये काफ़ी स्मूथ सा है।
यहाँ पर ये कुछ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए मांग रहा है भाई, पहले कनेक्ट किया होगा किसी ने। और ये कुछ मैनुअल कंट्रोल्स है इसी इंफोटेनमेंट स्क्रीन के। बाकी एक बार रिवर्स कैमरे की क्वालिटी मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये कुछ इस तरीके का रिवर्स कैमरा है, गाइडलाइंस के साथ आता है, पार्किंग सेंसर वगैरह जो है बीप कर रहे हैं। और इसको करते हैं भाई ऑफ। यहाँ पर आपको हज़ार्ड बटन मिल गया एंड ये आपको ऑटो एसी मिल जाता है। यहाँ से आप ऑटोमेटिक ऑन कर सकते हैं, टेम्परेचर के लिए हो गया, फ़ैन स्पीड के लिए हो गया, ये कुछ आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। एसी वेंट इधर हो गए, वायरलेस चार्जर मिल जाता है भाई इस वेरिएंट के अंदर आपको, ग्रेविटी के अंदर, इससे नीचे वाले वेरिएंट्स में नहीं मिलता है। टाइप सी पोर्ट मिल गया, यूएसबी पोर्ट मिल गया, एक मिल गया ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, और ये कुछ स्पेस मिल गया फ़ोन वगैरह रखने के लिए। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, बाकी ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी आता है। और गियर लीवर के चारों साइड आपको जो सिल्वर टच देखने को मिल रहा है, ये थोड़ा सा लुक को एनहेंस कर देता है। सेम आपको जो है एसी वेंट वगैरह के चारों साइड भी देखने को मिल जाता है। मैनुअल हैंड ब्रेक दो मिलते हैं, कप होल्डर, और ये कुछ यहाँ पर बना हुआ है, कार्ड वगैरह रख सकते हैं, फ़ोन वगैरह रख सकते हैं, कुछ ऐसा सामान आप यहाँ पर फंसा के रख सकते हैं बीच में। सेंटर में एक सॉफ्ट टच के साथ आर्मरेस्ट आ जाता है, स्लाइड फंक्शन के साथ नहीं आता बट ओपनेबल है, और ओपन आप करेंगे करीब दो कैन आप यहाँ पर रख पाएंगे, कुछ ही इतना स्पेस आपको मिलने वाला है। टॉप पर एक मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ I R V M आ जाता है। एंड ये भाई डैश कैम जो है यहाँ पर ऐड कर दिया है किया ने। gravity edition के अंदर आपको सभी के अंदर देखने को मिल जाएगा, चाहे कैरेंस लो, चाहे सेल्टोस लो, चाहे सोनेट लो। इधर जो है मेमोरी वगैरह आपको इंसर्ट करनी है, यहाँ पर कितने जीबी की आप करना चाहें। और ये जो है कैमरा है ये इंटीरियर के लिए है, मतलब अंदर के लिए है, और इधर जो है आपको बाहर के लिए है, बाहर का व्यू देगा। दोनों यहाँ पर ये कैप्चर करेगा। इधर ये आपको छोटी सी डिस्प्ले मिल जाती है, यहाँ पर ये पूरा आपको नीट एंड क्लीन यहाँ पर दिखने वाला है। और जो कैमरे की जो पोजीशन है वो हम कुछ इस तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, हमने ऊपर रखना है, नीचे रखना है, सेम मतलब, अ, फ्रंट वाला भी और ये अंदर वाला भी, दोनों हम इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पर यार ऐड किया है किया ने, बहुत एक ज़रूरी फीचर ये है भाई आज की डेट में। एंड अभी बात करते हैं रियर वाली सीट की, तो डोर्स वगैरह आप देखेंगे तो सेम पैटर्न के साथ आपको डोर देखने को मिलेंगे। ये वाला पार्ट जो है सॉफ्ट टच के साथ आ जाता है, करीब एक लीटर की बोतल आप इधर भी रख पाएंगे, कुछ स्पेस है। स्पीकर वगैरह आपको मिल जाते हैं रियर डोर्स के अंदर भी, और ये हैवी सा हैंडल आपको मिल जाएगा। कंपनी फिटेड सनशेड आपको मिलते हैं सोनेट के अंदर। बाकी अभी बात कर लेते हैं सीट पर स्पेस की। तो नी रूम आप देखो यार, कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करने के बाद ये कुछ यहाँ पर जगह बच रही है, कुछ ही आपको नी रूम मिलने वाला है। किसी भी तरीके से आप पैर आगे करो कोई दिक्कत नहीं है। एंड जो ड्राइवर सीट है वो हमने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट किया है, मेरी जो हाइट है फाइव पॉइंट सिक्स फीट है, तब आपको ये नी रूम देखने को मिल रहा है। थाई सपोर्ट ये भी अच्छा खासा है, थोड़ा मतलब उतना ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा, थोड़ा सा मेरा पैर जो है करीब एक उंगली के बराबर ये उतना कुछ आगे जा रहा है, बाकी ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। तीन लोग ईजिली बैठ पाएंगे, शोल्डर रूम अच्छा खासा है।
दो हेडरेस्ट आपको हाइट एडजस्टेबल मिलने वाले हैं। सेंटर में एक फोल्डेबल आर्मरेस्ट मिल जाता है। अभी जो है पोलोथीन से कवर है, ओपन नहीं कर सकते हैं, विद टू कप होल्डर्स ये आ जाता है। रियर एसी वेंट मिल जाते हैं, दो टाइप सी पोर्ट मिलते हैं फ़ोन वगैरह चार्ज करने के लिए, और उधर ये कुछ स्पेस मिल गया फ़ोन वगैरह रखने के लिए। टॉप पर आप देखते हैं तो सिंपल एक रीडिंग लैम्प मिलता है हेलोजन बल्ब के साथ, और कुछ नहीं दिया है। तो ये है भाई अपनी रियर वाली सीट, स्पेस वगैरह ठीक ठाक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। गाड़ी के हिसाब से कॉम्पैक्ट एसयूवी ये है, तो उसके हिसाब से अच्छा खासा आपको स्पेस मिलता है। तो यार ये थी हमारे सामने Kia Sonet gravity edition petrol के अंदर 1.2 लीटर इंजन के साथ one of the most premium car ये है इस सेगमेंट के अंदर, चाहे ब्रीजा हो, चाहे नेक्सॉन हो, चाहे वेन्यू हो, कोई भी गाड़ी हो भाई, उन सबसे बेस्ट ये गाड़ी लगती है। प्रीमियम में एकदम ये गाड़ी है और फिट एंड फिनिश भाई किया की, इसीलिए ये कंपनियाँ जानी जाती है। एंड एक्स शोरूम वगैरह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ten lakh forty nine thousand ex showroom cost करता है इस वाले वेरिएंट का पेट्रोल के अंदर 1.2 लीटर इंजन के साथ। बाकी ऑन रोड की बात करें तो करीब ग्यारह लाख नब्बे हज़ार रुपये तक ये गाड़ी आपको ऑन रोड पड़ने वाली है। करीब एक लाख चालीस हज़ार रुपये आपके और खर्च हो जाएंगे insurance, registration and T C S वगैरह में, तो करीब ग्यारह नब्बे तक ये गाड़ी आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.